2024 में मिथिला का पर्व चौरचन पावन कब है और साथ में गणेश चतुर्थी कब मनाई जाएगी? Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। मिथिलांचल में चौरचन चौथी चंद्र पर्व धूमधाम से मनाया जाता है। भाद्रपद की चतुर्थी तिथि यानी जिस दिन गणेश चतुर्थी के दिन ही चौरचन पर्व मनाया जाता है। महाराष्ट्र में जहां इस दिन लोग गणपति की स्थापना करते हैं, वहीं मिथिलांचल में इस दिन गणेश और चंद्र देव का पूजन किया जाता है। इस दिन व्रत रखा जाता है और शाम को चांद को अर्घ देकर ही व्रत पूरा होता है। एक तरफ जहां छठ में सूर्य की उपासना हो या चौरचन में चांद की पूजा का विधान है, माना जाता है कि इस पूजा के करने से भगवान चंद्रदेव प्रसन्न होते हैं और मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इसके पीछे की कहानी है कि चंद्रदेव ने अपनी सुंदरता के अभिमान में भगवान गणेश का मजाक उड़ा दिया, जिसके बाद भगवान गणेश ने उन्हें श्राप दिया, जिसके बाद भगवान गणेश को मनाने के लिए चंद्रदेव ने भाद्रपद की चतुर्थी को गणेश जी की पूजा की। उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर गणेश जी भगवान ने उन्हें आशीर्वाद दिया कि जो भी इस खास मंत्र के साथ गणेश चतुर्थी को चंद्रदेव का दर्शन करेगा उसका जीवन निष्कलंक रहेगा। तभी से ये व्रत मनाया जा रहा है। इस दिन मिट्टी के बर्तन में दही जमाया जाता है। कहते हैं इसका स्वाद बहुत ही खास होता है। इसके अलावा इस दिन बांस के बर्तन में खास खीर बनाई जाती है। इसके साथ ही पूरी, पिरुकिया, गुजिया और मिठाई में खाजा, लड्डू तथा फल के तौर पर केला, खीरा, शरीफा, संतरा आदि चढ़ाया जाता है। 2024 में Chaurchan Kab Hai? साल 2024 में चौरचन तिथि जो है वो 6 सितंबर को दोपहर तीन बजकर एक मिनट पर प्रारंभ होगी और 7 सितंबर को शाम चार बजकर इकतीस मिनट पर समाप्त होगी। चंद्रोदय की पूजा कर चौरचन की पूजा के लिए 6 तारीख, जी हाँ, शाम को ही पूजा किया जाएगा, क्योंकि 7 तारीख को जो है वो शाम 5 बजे से लेकर सैंतीस मिनट तक ही है। और गणेश चतुर्थी जो है उदया तिथि के कारण 7 तारीख को ही मनाया जाएगा और चौरचन जो है वो 6 सितंबर को मनाया जाएगा और 7 सितंबर को जो है वो गणेश चतुर्थी मनाई जाएगी। तो कैसा लगा आप सभी को हमारा ये चौरचन वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, subscribe एंड share करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.